बापू अलमस्थ लाल बादसा देश का प्रसीध स्थान हैं जिसके प्रती देश वबीदेश में बसे लोगों के बीच बहुत आस्था हैं अलमस्त बापु लाल बादसा को अलमस्त बाबा लाल बादसा भी कहते हैं इनका दरबार नकोदर में है नकोदर की दूरी चंडीगड से 149 किलोमीटर और जलंधर से 25 किलोमीटर है इनका पीर दरगा बहुत खूब सूरत है इसमें टाइल्सो की बहुत अच्छी नकासे की गई है और इनका यह दरबार प्यार और सांती का प्रतीक है अलमस्त बादसा अपने भक्तों की परिशानियों को हर लेते उनके बहुत सारी कहानियां हैं जिसमें से एक प्रसिद कहानी है कि उनके दरबार के आगे एक चाय की टपरी लगाने वाला वैक्ती को हिदय में सुराग हो जाता है डॉक्टर उसे 4-5 लाग के खर्चे के बारे मुवत आता है तो वो घबरा के बाबा के पास आता है और तब बाबा ध्यान में लीन होते हैं तो दरबारी उन्हें अंदर नहीं जाने देता फिर कुछ देर के बाबा उसे खुद कहते हैं कि उस भक्त वो लेकर आओ और जब भक्त उनके पास आता है तो उन्हें अपने पैर से वो धक्का मार देते हैं उसी सुराग वाले जगा पे और उनका सुराग सही हो जाता है इसके बाद डॉक्टर सभी लोग आश्चर्य में पर जाते हैं